नमस्कार, मैं हिमांशु बरमोला और आप देख रहे हैं BHBC News. पेश है अब तक के मुख्य समाचार, लेकिन नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी सुर्खियों पर। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप चीन के सामानों के आयात शुल्क पर लगने वाले मेमो पर किए हस्ताक्षर। भारत वापस लौटे पाक राजनयिक सोहेल ने कहा, भारत के साथ शांतिपूर्ण और अच्छे पड़ोसी का संबंध चाहता है पाकिस्तान। पाकिस्तान में इस्लाम कबूलने को मजबूर हिंदू, 500 हिंदुओं का धर्म परिवर्तन होगा। रामलीला मैदान एक बार फिर बड़े जन आंदोलन का गवाह बनने जा रहा है। आंदोलन के पहले दिन बड़ी संख्या में दूरदराज के हिस्सों से पहुंचे हजारों लोग। 21 मार्च से सुनवाई शुरू हुई थी, जो 23 मार्च तक चली। 19 दोषियों को आज सजा सुनाई गई। अब खबरें विस्तार से। चीन के विदेश मंत्रालय ने शुक्रवार को अमेरिका द्वारा चीनी सामान पर आयात शुल्क लगाए जाने के घटनाक्रम पर कहा कि चीन किसी भी तरह के व्यापार युद्ध में अंत तक लड़ेगा। विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता हुआ चुनयांग ने कहा कि चीन अमेरिका को सचेत निर्णय लेने का आग्रह करेगा। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने गुरुवार को चीनी सामानों के आयात पर 60 अरब डॉलर तक का शुल्क लगाने संबंधी मेमो पर हस्ताक्षर कर दिए थे। इसके साथ ही अमेरिका में चीन के निवेश पर भी सीमा लगा दी। व्हाइट हाउस के व्यापार सलाहकार ने संवाददाताओं को बताया कि यह जवाबी कार्रवाई चीन को भारी पड़ सकती है। भारत में पाकिस्तान के उच्चायुक्त सोहेल महमूद ने कहा कि उनका देश राजनयिकों के कथित उत्पीड़न का मुद्दा जल्द से जल्द सुलझाना चाहता है। उन्होंने कहा कि उनका देश भारत के साथ शांतिपूर्ण और अच्छे पड़ोसी का संबंध चाहता है। महमूद शुक्रवार रात भारत लौटे थे। एक हफ्ते पहले भारत और पाकिस्तान के बीच राजनयिकों के उत्पीड़न को लेकर बढ़ते विवाद के दरमियान साहिल मशवरा करने के लिए उन्हें इस्लामाबाद बुला लिया गया था। उन्होंने कहा कि ऐसे मुद्दे दोनों देशों के बीच संबंध को प्रभावित करते हैं। राजस्थान से लगते पाकिस्तान के सिंध प्रांत में रविवार को 500 हिंदुओं का धर्म परिवर्तन कराया जाएगा। बताया जा रहा है कि इनमें से ज़्यादातर वह हैं जो पिछले कुछ समय से भारत में पाकिस्तान डिपोर्ट किए गए हैं। पाकिस्तान के सिंध प्रांत में 25 मार्च को हो रहे इस बड़े आयोजन के लिए जमकर प्रचार प्रसार किया जा रहा है। राजस्थान में पाकिस्तान से विस्थापित हुए हिंदुओं के लिए काम करने वाले हिंदू सिंह सोडा ने बताया कि धर्म परिवर्तन करने वालों में ज़्यादातर उन्हीं लोगों के शामिल होने की संभावना है जो भारत से पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिए जाते हैं। उन्होंने बताया कि इन लोगों को वहां काफ़ी जलालता सहन करनी पड़ रही है और बाद में धर्म परिवर्तन के लिए मजबूर किया जाता है। ऐसे कई मामले वह खुद देख चुके हैं। पिछले तीन सालों में भारत में शरण लेने आए एक हज़ार तीन सौ उनासी हिंदुओं को पाकिस्तान लौटाना पड़ा था।
रामलीला मैदान एक बार फिर से बड़े आंदोलन का गवाह बनने जा रहा है। समाजसेवी अन्ना हजारे सशक्त लोकपाल चुनाव सुधार और किसानों की मांग को लेकर रामलीला मैदान पहुँचे हैं। उन्होंने शुक्रवार को भारत माता की जय, वंदे मातरम और इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाकर रामलीला मैदान से आंदोलन की हुंकार भरी और अनशन पर बैठ गए। आंदोलन के पहले दिन बड़ी संख्या में दूर दराज के हिस्सों से हजारों की संख्या में लोग पहुँचे, जिनमें पंजाब, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र सहित अन्य राज्यों के किसान भी शामिल थे। मैदान में लगे लाउडस्पीकर से आती देशभक्ति गीतों की आवाज आंदोलनकारियों में जोश और उत्सव भर रही थी। चारा घोटाले के दुमका कोषागार से जुड़े मामले में शुक्रवार को सभी दोषियों की सजा पर सुनवाई पूरी हो गई। सीबीआई के विशेष न्यायाधीश शिवपाल सिंह की अदालत में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद सहित 19 दोषियों को आज सजा सुनाई गई। 23 मार्च को अदालत में पाँच दोषियों की सजा पर सुनवाई हुई थी। अदालत ने 19 मार्च को 19 लोगों को दोषी ठहराया था। सजा पर 21 मार्च से सुनवाई शुरू हुई थी, जो 23 मार्च तक चली। लालू प्रसाद को 30 लाख के जुर्माने के साथ साल साल की सजा मिली। अब तक जितनी सजा सुनाई गई है उसमें लालू को कुल मिलाकर 20 साल की सजा हो चुकी है और अभी भी एक केस बाकी है। चार केसों में सजा लालू को पहले ही हो चुकी है। बजट सत्र का दूसरा चरण लगातार हंगामे की भेंट चढ़ रहा है। बीते पंद्रह दिन में राज्यसभा की कार्रवाई सिर्फ 310 मिनट तक ही चली, जबकि इसे औसतन 15 दिनों में 5400 मिनट तक चलना चाहिए। इतना ही नहीं, इतने दिनों में सदन की कार्रवाई 27 बार स्थगित की जा चुकी है। सभापति वेंकैया नायडू की तमाम चेतावनी और अपील अब तक बेकार गई है और सदन में सांसदों का हंगामा लगातार जारी है। शुक्रवार को सभापति ने कहा कि राज्यसभा उच्च सदन है, लेकिन यहाँ सदस्यों का व्यवहार अफसोसजनक है। उन्होंने कहा कि लोग हमसे सवाल पूछ रहे हैं कि क्यों न पूरे बजट सत्र को स्थगित कर दिया जाए, लेकिन यह समस्या का समाधान नहीं है। उच्च सदन की कार्रवाई पिछले पंद्रह दिनों में सिर्फ पाँच घंटे दस मिनट तक ही चल पाई है। भारत ने फेसबुक डेटा लीक मामले में सख्त रुख अपनाते हुए यूके स्थित कैम्ब्रिज एनालिटिका को नोटिस जारी किया है। इसमें सरकार ने पूछा कि क्या उनसे चुनावों को प्रभावित किया है। केंद्रीय सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय की तरफ से जारी नोटिस में सरकार ने कैम्ब्रिज एनालिटिका से छह सवाल पूछे हैं और कंपनी को जवाब देने के लिए 31 मार्च 2018 तक का वक्त दिया है। इसमें पूछा गया है कि कंपनी ने किस तरह से डेटा एकत्र किया, इस डेटा का किस तरह से इस्तेमाल किया गया और क्या इसके लिए यूजर्स की रजामंदी ली गई। भारत सरकार ने कैम्ब्रिज एनालिटिका से उसकी सेवा लेने वाली कंपनियों के नाम भी पूछे हैं। नोटिस में यह भी पूछा गया है कि क्या कंपनी भारतीयों के डाटा का इस्तेमाल कर रही है और क्या इस तरह के डेटा के आधार पर कोई प्रोफाइलिंग की गई थी।
यूपी राज्यसभा चुनाव परिणाम आने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए योगी ने सपा बसपा गठबंधन पर करारा हमला किया है। योगी ने बिना नाम लिए बसपा को सलाह भी दी। उन्होंने कहा कि समझदार के लिए यह अवसर है कि लगी हुई ठोकर से सबक लेकर संभल जाएं। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे ने सपा बसपा गठबंधन पर हमला बोलते हुए कहा कि यह गठबंधन स्वार्थ का था। दोनों दलों के स्वभाव कभी मेल नहीं खाते हैं। राज्यसभा में नौ प्रत्याशियों को जिताने में हमारी रणनीति इस स्वार्थी गठबंधन पर भारी पड़ी। इस शानदार जीत के हौसले के साथ अब हमारा 2019 के लोकसभा चुनाव में भी अपनी विजय पताका फहराएंगे। हमें अपने सहयोगी दल, अपने दल और सभी पार्टियों पर गर्व है जिन्होंने हमें सभी नौ प्रत्याशियों को जिताने में कोई कसर नहीं छोड़ी। आम आदमी पार्टी को बड़ी राहत देते हुए दिल्ली हाईकोर्ट ने शुक्रवार को लाभ के पद के मामले में उसके 20 विधायकों की सदस्यता को बहाल कर दिया। चुनाव आयोग द्वारा उन्हें अयोग्य ठहराए जाने के फैसले को दरकिनार करते हुए आयोग को इस केस की दोबारा सुनवाई करने का आदेश दिया। विधायकों को मिली राहत के बाद आपके खेमे में खुशी की लहर दौड़ गई। खचाखच भरे कोर्ट रूम में जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस चंद्रशेखर की पीठ ने उनासी पेजों के अपने फैसले में 20 विधायकों को अयोग्य ठहराए जाने की केंद्र की अधिसूचना को रद्द करते हुए कहा कि उन जनप्रतिनिधियों के खिलाफ चुनाव आयोग की सिफारिश कानून गलत थी। आयोग ने सुनवाई के नियमों का उल्लंघन किया है। इस बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए BHBC News. नमस्कार।